दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप इजीली dogecoin माइन कर सकते हो। So without wasting any further time चलो बात करते हैं अबाउट dogecoin mining. सबसे पहला जो स्टेप है वो है dogecoin mining address create करना। अभी इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था कुछ दिनों पहले, सो उस वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा। उस वीडियो को फॉलो करके आप easily with in few minutes आपका जो dogecoin एड्रेस है वो क्रिएट कर सकते हो। काफ़ी ईजी है वो। चलो अब जाते हैं ब्राउज़र पे। यहाँ पे जो क्रोम मैंने ओपन किया, यहाँ पे मैं सर्च करूँगा unMineable, ठीक है, unMineable मैं सर्च करूँगा और उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो unmineable.com, इसे मुझे क्लिक करना है। इस लिंक को आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है और अभी आप देख पा रहे हो यहाँ पे जो ग्रीन में ये जो डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे है, उसे आपको सिर्फ सिंपली राइट क्लिक करना है और उसके बाद सेव लिंक एज करना है। और इसके बाद देखो आपको जहाँ पे ये जिप फाइल सेव करनी है वहाँ पे आप सेव कर लो। अभी चलो मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ मेरे जो एफ ड्राइव में। दोस्तों एक बार ये जिप फाइल जब भी डाउनलोड होती है उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे जो आपका जो सेवन जिप है, अगर आपके पास सेवन जिप नहीं है तो उसे इंस्टॉल कर लो। और यहाँ पे सेवन जिप पे जाके आपको सिंपली ये जो एक्सट्रैक्ट here है उसे क्लिक करना है और उसके बाद आप देख पा रहे हो यहाँ पे unMineable का जो ई एक्स ई फाइल है वो यहाँ पे आ गया है। इसे आपको सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद आपका जो सॉफ्टवेयर है unMineable का वो ओपन होगा। अभी हमें सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अभी देखो ये पूछ रहा है कि सिलेक्ट योर माइनिंग हार्डवेयर. यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस है, एक जो है वो जीपीयू है दैट इज़ ग्राफिक कार्ड और दूसरा है सीपीयू। अभी ये जो सिलेक्शन है वो डिपेंड करता है आपके हार्डवेयर के ऊपर। अगर आपको लगता है कि आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो ज़्यादा बेटर है आपके सीपीयू से, तो आप ग्राफिक कार्ड को चूज़ कीजिए, बिकॉज ग्राफिक कार्ड बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देगा एज़ कंपेयर टू सीपीयू। अगर आपको लगता है कि आपके पास एक डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड नहीं है तो आप सीपीयू को सिलेक्ट कर सकते हैं और सीपीयू को सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, या जो भी आप ग्राफिक कार्ड चूज़ कर रहे हो तो ग्राफिक कार्ड को क्लिक करके आप नेक्स्ट पे क्लिक करना है आपको। अभी देखो यहाँ पे ऑप्शन आया कि सिलेक्ट अ कॉइन और टोकन। अभी हम यहाँ पे dogecoin सिलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे बहुत सारे टोकन्स या कॉइन्स है। ओके, तो अभी मैं dogecoin को क्लिक कर रहा हूँ बिकॉज मैंने dogecoin का एड्रेस क्रिएट किया है। तो यहाँ पे dogecoin को क्लिक करने के बाद ये जो एड्रेस आप देख पा रहे हो ये मेरा एड्रेस है। तो एक बार आपका एड्रेस क्रिएट हो गया तो उसके बाद आपको सिंपली वो एड्रेस यहाँ पे पेस्ट करना है और उसके बाद आपको सिंपली स्टार्ट पे क्लिक करना है। सो दोस्तों माइनिंग स्टार्ट हो चुकी है। इतना सिंपल है माइनिंग स्टार्ट करना और ये सिर्फ dogecoin का था, आप दूसरे भी कॉइन्स ईजिली माइन कर सकते हो। अभी यहाँ पे देख रहे हो ये जो एड्रेस है यहाँ पे मेंशन है, उसके बाद बैलेंस मतलब अभी तक मैंने कितने डॉज कॉइन्स माइन किए हैं ये आपको यहाँ पे दिख पा रहा है 147.43। और बाकी सब इन्फॉर्मेशन भी है जैसे लास्ट 24 आवर्स रिवॉर्ड, टोटल पेड। अभी पे आउट्स जो है वो थर्टी डॉज कॉइन्स है, मतलब जब भी आप थर्टी डॉज कॉइन्स माइन करते हो उसके बाद ही आप पे आउट ले सकते हो। तो एक लिमिट है पे आउट का, ये हर एक कॉइन्स पे एप्लीकेबल है। अभी जैसे डॉज कॉइन में थर्टी है, वैसे और कॉइन्स में अलग अलग लिमिटेशंस है, तो उस हिसाब से आप पे आउट्स निकाल सकते हो। ये जो बॉटम में आप देख पा रहे हो वो है करंट हैश रेट। अभी हैश रेट डिटरमाइन करता है कि आप कितने स्पीड पे कॉइन्स माइन करते हो। तो अभी जो मेरा हैश रेट है वो 40.6 है। जितना ये हैश रेट ज़्यादा है उतना it's better for mining. So इससे आपको पता चलता है कि आपका जो माइनिंग कैपेसिटी है एक हार्डवेयर का वो कितना हो सकता है। दोस्तों एक चीज़ के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि आ, अगर आप सोच रहे हो कि कोई भी काम करते टाइम पे अगर मैं ये जो unMineable सॉफ्टवेयर है इसे रन करता हूँ तो क्या कुछ कंप्यूटर में लैग या कुछ इश्यूज़ आएंगे? तो देखो दोस्तों, ये जो सेम चीज़ है वो मैंने मेरे Laptop में ट्राई किया है और मेरे Laptop में भी मुझे कुछ भी इश्यूज़ नहीं आया। अगर मैं कोई लाइट टास्क करता हूँ, जैसे अगर मैं कोई वेब ब्राउजिंग करता हूँ या फिर मैं एक्सेल या वर्ड पे कुछ काम कर रहा हूँ, तो कोई लाइट टास्क अगर मैं कर रहा हूँ तो उस टाइम में मुझे कुछ भी इश्यूज़ नहीं आते। तो अगर आप थोड़ी बहुत ऐसे कोई you know light task या कोई भी ऐसा छोटा मोटा काम कर रहे हो तो आपको कुछ भी इश्यूज़ नहीं आएंगे। बट अगर आप you know कोई हैवी सॉफ्टवेयर चला रहे हो तो आप इसे यूज़ मत करना, because इससे आपका जो Laptop है, डेस्कटॉप है, जो भी है वो ज़रूर हैंग होगा। और एक चीज़ ये भी है कि बहुत लोग सोचते हैं कि अगर मेरे पास एक बेसिक टू कोर फोर थ्रेड्स वाला सीपीयू है तो उसमें मैं कुछ माइनिंग कर पाऊँगा या you know it's a waste of time. तो देखिए दोस्तों, uh, मेरा जो खुद का सीपीयू है वो एक Intel i three nine generation है और उसमें मुझे you know like दो कोर चार थ्रेड्स का जो सीपीयू है वो आराम से you know कुछ लाइक एक से दो कॉइन्स दे के माइन कर सकता है। अभी ये एक्चुअली कम है, बट स्टिल you know अगर आप कोई भी टास्क छोटा मोटा कर रहे हो Laptop पे तो थोड़े बहुत तो कॉइन्स आपके कलेक्ट हो जाएंगे जब भी आप you know आपका काम कर रहे हो। तो अगर आप अपना छोटा मोटा काम कर रहे हो Laptop पे या डेस्कटॉप पे तो वो टाइम पे इस सॉफ्टवेयर को सिंपली आप बैकग्राउंड में रन कीजिए और आपका जो dogecoin mining का है, कोई भी और कॉइन का जो माइनिंग का काम है वो ये सॉफ्टवेयर करता रहेगा। तो दोस्तों होप सो आज का वीडियो देख के आपको dogecoin कैसे माइन करते हैं इसका थोड़ा बहुत आइडिया आ गया। आपको फिर भी कोई डाउट्स या क्वेरीज है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हैं। मैं और भी वीडियोज़ बनाने वाला हूँ अबाउट माइनिंग और मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस है वो मैं हमेशा शेयर करता रहूँगा। तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। Take care.